एलटी ग्रेड की तैयारी कर रहे सभी दोस्तों को नमस्कार। जो दोस्त अन्य विषयों से भी एलटी ग्रेड की तैयारी कर रहे हैं उनको भी नमस्कार। चाहे वो हिंदी से कर रहे हों, चाहे ज्योग्राफी से कर रहे हों, किसी भी सब्जेक्ट से आप कर रहे हैं, जीएस कॉमन है, इसलिए जीएस के लिए आ गया हूँ लेकर भारत का स्वतंत्रता संघर्ष। चूंकि एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे क्वेश्चन आते ही आते हैं। मैंने आपको कहा था कि प्रायोरिटी बेसिस पे आपका पूरा सिलेबस कवर किया जाएगा और सबसे पहले मैं भारत का स्वतंत्रता संग्राम, इससे पहले 1857 के फ्रीडम स्ट्रगल और भारत के स्वतंत्रता संग्राम के बारे में कई क्विज और कई क्वेश्चंस आपको बता चुका हूं। भारत के स्वतंत्रता संग्राम को मैं यहां पर व्यवस्थित रूप से और क्वेश्चन बताने की कोशिश करूंगा। जो दूसरे विषयों के लोग हैं उन्हें भी आप आमंत्रित कर सकते हैं। महज फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज फीस है। अगर फिर भी किसी कोई इकोनॉमिकली उतना साउंड नहीं है तो हम फिर भी उसमें भी कॉम्प्रोमाइज कर लेते हैं, तो फीस मुद्दा नहीं है। ये एक तरह का बिल्कुल यज्ञ है जो चल रहा है और जब अगला एग्जाम आए आप इसमें बिल्कुल शामिल हो और सफलता प्राप्त करें, हमारा ये उद्देश्य है। कम से कम पंद्रह सोलह क्वेश्चन अगर आप बुरी से बुरे हालत में हैं तो जीएस के सही होने चाहिए तीस में, तो ये ध्यान में रखिए। आपको मैं डरा नहीं रहा हूं, लेकिन जीएस टफ आता है, जीएस के लिए आपको तैयारी करनी पड़ेगी। आइए देखते हैं, भारत, भारत संघ के संस्थापक कौन थे? पहला क्वेश्चन है, भारत संघ के संस्थापक कौन थे? इस क्वेश्चन को देखना है। ये सुरेंद्रनाथ बनर्जी थे। सुरेंद्रनाथ बनर्जी थे, इन्होंने भारत संघ की स्थापना की थी। 1876 में की थी इसकी स्थापना, ध्यान में रखिएगा। कब स्थापना की थी? 1876 में इन्होंने स्टैब्लिश किया था किसको? भारत संघ को। यह ध्यान में रखना है आपको। 1876 आनंद मोहन बोस के साथ मिलकर सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने 1876 में आनंद मोहन बोस, आनंद या जैसे भी लिखा जाए, हिंदी तो जान ही रहे, अंग्रेजी पढ़ते पढ़ते हिंदी खराब हो जाती है। आनंद मोहन बोस के साथ मिलकर इन्होंने 1876 में स्थापना की थी, ये ध्यान में रखना है आपको। सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने इंडियन एसोसिएशन की स्थापना की थी। जब पूछेगा आपसे तो हो सकता है इंडियन एसोसिएशन सीधे पूछे, भारत संघ भी पूछ सकता है। पहला क्वेश्चन हो गया, दूसरे क्वेश्चन पे आते हैं। थोड़ा सा मैं साइड हो जाता हूं। सुरेंद्रनाथ बनर्जी द्वारा स्थापित उस संगठन का नाम बतलाइए जिसका 1886 में इंडियन नेशनल कांग्रेस में विलय हो गया। इस क्वेश्चन को आपको बताना है। सुरेंद्रनाथ बनर्जी द्वारा स्थापित, और थोड़ा बड़ा कर लें फॉन्ट, या आपको दिख रहा है? आई होप दिख रहा होगा आपको, क्योंकि फॉन्ट ऑलरेडी बड़ा है। सुरेंद्रनाथ बनर्जी द्वारा स्थापित उस संगठन का नाम बताइए जिसका 1886 में इंडियन नेशनल कांग्रेस में, जो वर्तमान में कांग्रेस है, 1886 में विलय हो गया था। कौन सा संगठन था जो सुरेंद्रनाथ बनर्जी द्वारा स्थापित किया गया था? ऊपर बताया जा चुका है, वो इंडियन एसोसिएशन था। इंडियन एसोसिएशन 1886 में जिसका मर्जर हो गया इंडियन नेशनल कांग्रेस के साथ, ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित भारतीय नेताओं में से कौन एक ब्रिटिश सरकार द्वारा इंडियन सिविल सर्विसेज से बर्खास्त किया गया?
ये इसको और साइड में लाते हैं ताकि आपको समझ में आए। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर निम्नलिखित में भारतीय नेताओं में से कौन है इस ब्रिटिश सरकार द्वारा इंडियन सिविल सर्विसेज से बर्खास्त किया गया? ब्रिटिश सरकार ने इन्हें इंडियन सिविल सर्विसेज से बर्खास्त कर दिया था। वो कौन थे? सुरेंद्रनाथ बनर्जी। इन्हें बर्खास्त कर दिया गया था इंडियन सिविल सर्विसेज से। ये सुरेंद्रनाथ बनर्जी को विद्वान व्यक्ति थे। उस समय जो आज आईएएस है उसका उस समय इंडियन सिविल सर्विसेज का उतना ही महत्व था। इन्होंने क्वालिफाई किया, लेकिन बहाना बना के इनको बर्खास्त कर दिया गया था सुरेंद्रनाथ बनर्जी को। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अधोलिखित में से भारत में जिस राजनीतिक संगठन की स्थापना 1838 में हुई, कौन है? 1838 में किस राजनीतिक संगठन की स्थापना हुई आपको बताना है। 1838 में किस राजनीतिक संगठन की स्थापना हुई थी? जमींदारी एसोसिएशन। जमींदारी एसोसिएशन या लैंड होल्डर सोसाइटी की स्थापना 1838 में हुई थी। जमींदारी एसोसिएशन ध्यान में रखिएगा। जमींदारी एसोसिएशन की स्थापना कब हुई थी? 1838 में। डेट मत भूलिएगा, आ सकता है ये क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। राजनीतिक सुधारों को लेकर विरोध करने वाले पहले भारतीय कौन थे? पॉलिटिकल रिफॉर्म्स को लेकर, जो पॉलिटिकल रिफॉर्म्स हो रहे थे उनको लेकर जो ब्रिटिश सरकार का विरोध करने वाले पहले भारतीय कौन थे? सुरेंद्रनाथ। यही पहले भारतीय थे जो राजनीतिक सुधारों को लेकर विरोध करते थे कि नहीं ये भारतीयों के लिए अप्रोप्रिएट नहीं है, जहाँ पर वहाँ पर विरोध करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। मैं साइड में ही रहता हूं, नहीं आपको दिखेगा नहीं। प्यारीचंद मित्र निम्नलिखित में से किस संगठन के सचिव थे? प्यारीचंद मित्र किसके, किस संगठन के सचिव थे? तो बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी के ये सचिव थे। ध्यान में रखना है, कई बार ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो टफ होते हैं, फैक्चुअल होते हैं लेकिन टफ होते हैं। प्यारीचंद मित्र निम्नलिखित में से किस संगठन के सचिव थे? तो बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी के ये सचिव थे। ध्यान में रखना है आपको। मद्रास महाजन सभा की स्थापना कब की गई थी आपको यह बताना है। मद्रास महाजन सभा की स्थापना कब की गई थी? 1884 में मद्रास महाजन सभा की स्थापना की गई थी। ध्यान में रखना है, ये क्वेश्चन कई बार मैच करने के लिए दे देगा क्योंकि टफ बनाते हैं, जीएस इतना इजी नहीं बनाते। मद्रास महाजन सभा इसलिए जिसका जीएस भी तैयार है वो अपने आप नेचुरली, अगर लिटरेचर मान लीजिए आपका तैयार है किसी के बराबर, अगर जीएस में आप लीड कर रहे हैं तो आप नेचुरली नेक्स्ट कैंडिडेट से लीड कर सकते हैं, अपनी रैंक को इंप्रूव कर सकते हैं। मद्रास महाजन सभा की स्थापना कब की गई थी? 1884 में की गई थी। निम्नलिखित में से किस एक ने सन 1875 में हाउस ऑफ कॉमन्स में यहाँ पर देखिए दोस्तों, निम्नलिखित में से किस एक ने सन 1875 में हाउस ऑफ कॉमन्स में एक याचिका प्रस्तुत करते हुए ब्रिटिश संसद में भारत के प्रत्यक्ष प्रतिनिधित्व की मांग की थी? इन्होंने 1875 में हाउस ऑफ कॉमन्स, जो कि जैसे अपने यहाँ लोकसभा राज्यसभा है, वैसे ही लंदन में, ब्रिटिश ब्रिटिश में, इंग्लैंड में, वहाँ पर क्या है, हाउस ऑफ लॉर्ड्स और हाउस ऑफ कॉमन्स है। तो हाउस ऑफ कॉमन्स में एक याचिका प्रस्तुत की और भारत के प्रत्यक्ष प्रतिनिधित्व की मांग की। कहां पर? ब्रिटिश संसद में। उनके हाउस ऑफ लॉर्ड्स और हाउस ऑफ कॉमन्स में बोला कि नहीं, यहाँ पर भी प्रतिनिधित्व, रिप्रेजेंटेशन भारतीयों को दिया जाना चाहिए। कहां पर? हाउस ऑफ लॉर्ड्स और हाउस ऑफ कॉमन्स में। किसने मांग की थी? द पूना सार्वजनिक सभा ने, इस इंस्टीट्यूट ने सीधे मांग की थी कि भाई हमें भी, आप हमारे यहाँ आके राज कर रहे हो, हमारी संस्थाओं पर काबिज हो, तो हमें भी आप अपने यहाँ जो आपके संसद के दो अंग हैं, house of lords, house of commons, वहाँ हमें भी आप रिप्रेजेंटेशन दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। राष्ट्रीय कांग्रेस के पूर्व सबसे प्रमुख संस्था थी। राष्ट्रीय कांग्रेस के पूर्व सबसे प्रमुख संस्था का नाम आपको बताना है, इंडियन एसोसिएशन ऑफ कलकत्ता, ये सबसे प्रमुख संस्था थी, इसको देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, अधोलिखित तो युग्मों में से कौन सही सुमेलित है? ये युग्मों समझिएगा, युग्मों में से कौन सही सुमेलित है? Asiatic Society of Bengal 1784, Asiatic Society of Bombay 1804, Yale Asiatic Society of Great Britain 1823, Land Holder Society of Bengal 1844। तो कौन सही सुमेलित है? Land Holder Society of Bengal 1844। कहीं कौन सही सुमेलित नहीं है? सॉरी दोस्तों, यहाँ पर यह क्वेश्चन है कौन सही सुमेलित नहीं है। एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल 1784 में स्थापना की थी, किसने स्थापना की थी हमें आप बताइएगा। एशियाटिक सोसाइटी ने ही गीता का, भगवत गीता का अंग्रेजी में अनुवाद करवाया था, ये वही सोसाइटी थी। किसके द्वारा स्थापित की गई थी? इन इन्होंने बनारस में भी कुछ संस्कृत कॉलेज खोले। एशियाटिक एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना 1784 में हुई, एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बॉम्बे की स्थापना 1804 में हुई। यल या यल जो भी कहिए आप, Yale Asiatic Society of Great Britain की स्थापना 1823 में हुई थी। लैंड होल्डर सोसाइटी की स्थापना अभी आपने देखा था 1838 में हुई थी, हमने पीछे देखा था अभी, ना कि 1844 में, 1838 ही देखा था, हम पीछे देख लेते हैं। जमींदारी एसोसिएशन 1838। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
कौन सही सुमेलित नहीं है? देख लिया आपने, land hotel society of Bengal 1844 ये सही सुमेलित नहीं है, बाकी सब सही सुमेलित है, आप याद रख सकते हैं। Asiatic Society of Bengal 1784, Asiatic Society of Bombay 1804, Yale Asiatic Society of Great Britain 1823 और Land Hotel Society of Bengal 1844। Next question पे आते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई? कॉमन क्वेश्चन है, क्लीशे टाइप क्वेश्चन है, लेकिन बार बार पूछा जाता है तो आपको ध्यान में रखना है। वर्ष अठारह में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक थे एक, कौन थे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के असैनिक सेवक, ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन में कितने प्रतिभागियों ने भाग लिया? जो फर्स्ट इनका अधिवेशन हुआ था उसमें कितने प्रतिभागी, बहत्तर ने भाग लिया था, ये आपको याद रखना पड़ेगा। बार बार वेरियस एग्जाम्स में पूछा गया है और कहीं भी पूछा जा सकता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में है, जो आसान क्वेश्चन होते हैं उनको कभी नजरअंदाज मत कीजिए। बहत्तर की जगह अगर आपका इकहत्तर हो गया तो गलत हो जाएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन में कितने प्रतिभागियों ने भाग लिया? 72। नेक्स्ट आते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन कहां हुआ था? कहां हुआ था प्रथम अधिवेशन? मुंबई में हुआ था, ध्यान में रखिए। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की थी एओ ह्यूम ने स्थापना की थी, ध्यान में रखना है आपको एओ ह्यूम, ये देखिए यहां पर एओ ह्यूम ने स्थापना की थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का वायसराय कौन था आपको बताना है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का वायसराय, भारत का वायसराय कौन था? लॉर्ड डफरिन था, यह भी ध्यान में रखना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसने कांग्रेस को सूक्ष्मदर्शी अल्पसंख्यक जनता का प्रतिनिधित्व बताते हुए उसका मजाक उड़ाया था? क्वेश्चन है, किसने कांग्रेस को सूक्ष्मदर्शी अल्पसंख्यक जनता का प्रतिनिधि बताते हुए उसका मजाक उड़ाया था कि बहुत सूक्ष्म है, बहुत कम संख्या में है और अल्पसंख्यकों को रिप्रेजेंट करते हैं, ज्यादा लोग इनके समर्थक नहीं है, यह कह के कांग्रेस का मजाक उड़ाया था। लॉर्ड डफरिन ने ही यह कह के मजाक उड़ाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे? भारतीय, ये देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे? डब्ल्यू सी बनर्जी, ध्यान में रखिएगा, डब्ल्यू सी बनर्जी पहले अध्यक्ष थे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अठारह सौ पचासी में महासचिव कौन था? अठारह सौ पचासी में महासचिव कौन था? ए ओ ह्यूम, ध्यान में रखिएगा, भारतीय राष्ट्रीय पहले अध्यक्ष डब्ल्यू सी बनर्जी, ध्यान में रखना, पहले अध्यक्ष और पहला सचिव भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में अठारह सौ पचासी में महासचिव कौन है? ए ओ ह्यूम है। महासचिव और अध्यक्ष में डिफरेंशिएट कीजिएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष बदरुद्दीन तैयब जी, पहला अध्यक्ष जो मुस्लिम बने वो कौन है? बदरुद्दीन तैयब जी। बदरुद्दीन तैयब जी प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहां पर पहले इसको हम सेव कर लेते हैं।
इसमें ज़्यादा इमेज साफ़ आती है। खैर, आगे अगले क्वेश्चन पे आते हैं दोस्तों। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष आपने देखा बदरुद्दीन तैयब जी हैं। आगे आते हैं। कांग्रेस के लिए समर्थन प्राप्त करने के उद्देश्य से अठारह सौ नवासी में एक समिति स्थापित की गई। यहाँ पर देखिए, कांग्रेस के लिए समर्थन प्राप्त करने के उद्देश्य से अठारह सौ नवासी में एक समिति स्थापित की गई। निम्न में से उस समिति का सभापति था। एक समिति बनी, कमेटी बनाई गई अठारह सौ नवासी में 1889 में, जो कांग्रेस के लिए समर्थन जुटाएगी, मतलब कांग्रेस का एक तरह से प्रचार करेगी। उस समिति का सभापति कौन था पूछा जा रहा है, मिस्टर डिग्बी। ये फैक्चुअल क्वेश्चन है, आपको याद रखने हैं, यहाँ कॉन्सेप्ट कुछ नहीं है, कॉन्सेप्ट जहाँ होगा मैं बताऊँगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दूसरे अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? दादा भाई नौरोजी। दूसरे अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? दादा भाई नौरोजी ने। निम्नलिखित में से कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के स्थापना अधिवेशन में उपस्थित नहीं था? कौन उपस्थित नहीं था? 1885 में जब स्थापना की जा रही थी तो कौन जो बहुत ही एक सिग्निफिकेंट पर्सनालिटी थे लेकिन वो उपस्थित नहीं थे, वो सुरेंद्रनाथ बनर्जी थे। क्योंकि टाइमिंग का थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गया था, इनका जो इंडियन एसोसिएशन है, Indian association, Indian association, association, Indian association है, उसका और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सम्मेलन में क्लैश हो रहा था। बाद में इसी इंडियन एसोसिएशन को इसमें मर्ज कर दिया गया था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में। निम्नलिखित में से कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के स्थापना अधिवेशन में उपस्थित नहीं था? तो सुरेंद्रनाथ बनर्जी हो जाएँगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं दोस्तों। ये सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, इनको नजरअंदाज नहीं कीजिएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम निर्वाचित यूरोपीय अध्यक्ष जॉर्ज यूले। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम निर्वाचित यूरोपीय अध्यक्ष कौन था? जॉर्ज यूले। निम्नलिखित में से कौन एक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से कभी संबद्ध नहीं रहे? सर सैयद अहमद कभी संबद्ध नहीं रहे, फिरोज शाह मेहता संबद्ध रहे, हकीम अजमल खां संबद्ध रहे, खान अब्दुल गफ्फार खां इंडियन नेशनल कांग्रेस से संबद्ध रहे, लेकिन सर सैयद अहमद खां कभी संबद्ध नहीं रहे। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है आपको। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम महिला अध्यक्ष सरोजिनी नायडू थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष बदरुद्दीन तैयब जी थे। इसमें से केवल दो सही है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष सरोजिनी नायडू नहीं थी। कौन थी? एनी बेसेंट थी प्रथम महिला। अगर प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष होता तब डेफिनेटली ये सही हो जाता, लेकिन प्रथम, प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष, भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी? सरोजनी नायडू। प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष सरोजनी नायडू हो जाएँगी, ये सही है। लेकिन प्रथम भारत, अगर पूछा जा रहा है प्रथम महिला अध्यक्ष तो एनी बेसेंट होंगी। प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? एनी बेसेंट। अगर प्रथम से भारतीय हटा दीजिए, अगर हम भारतीय हटा देते हैं तो प्रथम महिला अध्यक्ष कौन हो जाएँगी? एनी बेसेंट। तो ये स्टेटमेंट पहला वाला क्या हो गया? गलत हो गया। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष बदरुद्दीन तैयब जी थे, ये सही हो गया। तो केवल दो सही है। इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं लोक सेवा के एग्जाम्स में और दूसरे एग्जाम्स में भी पूछे जाते हैं। जीएस सबके लिए महत्वपूर्ण है, चाहे टीईटी के लिए हो, सुपर टेट के लिए हो, यूपी टीजीटी, यूपी टीजीटी पीजीटी नहीं, केवी के लिए है, केवी नवोदय, इन सब के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, खासकर एलटी ग्रेड या जीआईसी प्रवक्ता या बहुत सारे एग्जाम्स के लिए जीएस तो हर जगह पूछा जाता है। तो आप ध्यान में रखिए, और ये टॉपिक हर जगह आता है। निम्नलिखित में से कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष कभी नहीं चुना जा सका? एक बार इनको लेके बहुत बवाल भी हुआ था, लेकिन चुने नहीं जा सके थे बाल गंगाधर तिलक। लाला लाजपत राय चुने गए थे, एनी बेसेंट चुनी गई थी। प्रथम महिला अध्यक्ष थी एनी बेसेंट, मोतीलाल नेहरू चुने गए थे, लेकिन ये कभी नहीं चुने जा सके बाल गंगाधर तिलक। नेक्स्ट क्वेश्चन, लाल बाल और पाल त्रिगुट का कौन व्यक्ति भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष हुआ? लाल बाल पाल का लाला लाजपत राय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष हुए थे। कौन? लाला लाजपत राय। लाल बाल पाल मतलब लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक, बिपिन चंद पाल। लाल बाल पाल, ध्यान रखिएगा। किसने कहा था कांग्रेस आंदोलन ना तो लोगों द्वारा प्रेरित, यहाँ पर क्या होगा? कांग्रेस आंदोलन ना तो लोगों द्वारा प्रेरित था, ना ही उनके द्वारा सोचा या योजनाबद्ध किया गया था। किसने कहा था ये कि ये लोगों द्वारा इंस्पायर्ड नहीं था, ना लोगों द्वारा सोचा गया था, ना लोगों द्वारा प्लान किया गया था? सर सैयद अहमद खान ने कहा था। ये कांग्रेस से कभी जुड़े भी नहीं रहे। नेक्स्ट, अखिल भारतीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? एनी बेसेंट थी, मैंने पहले बताया। अखिल भारतीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष एनी बेसेंट। प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष, अगर प्रथम भारतीय पूछे तो सरोजिनी नायडू। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। निम्न में से किस अधिवेशन के लिए कांग्रेस ने पहली बार एक महिला को अध्यक्ष चुना? कलकत्ता अधिवेशन 1917। कलकत्ता अधिवेशन 1917। दोस्तों इसके साथ एक बात और बताना चाहूँगा, हमेशा अगर आपको ऑनलाइन कोचिंग करनी है या ऑनलाइन पढ़ाई करनी है तो हमेशा एक बात की जांच कर ले। मैं ये नहीं कहता कि आप मेरे यहाँ ही पढ़िए, लेकिन इस बात को जांच लीजिए कि जो पढ़ाने वाला व्यक्ति है वो उसने उस एग्जाम की परिस्थितियों को झेला है कि नहीं झेला है, उसने खुद कभी तैयारी की है कि नहीं की है, अब खुद तैयारी की है तो क्या वो बिल्कुल फेलियर तो नहीं रहा है। इस बात की जरूर जांच कर लें, क्योंकि रियल टाइम परिस्थितियों का अनुभव बहुत सारे लोग मिल जाएंगे, हो सकता है आपको 500 में भी पढ़ा दें, लेकिन आप क्या करेंगे कबाड़ लेके, यूजलेस चीजें लेके क्या करेंगे आप। तो हमारे यहाँ कंटेंट आपको बहुत जबरदस्त दिया जाता है, और चीज की नहीं, टू द पॉइंट आपको पढ़ाया जाएगा, कंटेंट अच्छा दिया जाएगा, आपकी कंसर्न रहती है हमें।
और हमने इन एग्जाम्स को दिया है, एनडीए, सीडीएस, सीडीएस में तीन तीन बार एसएसबी दी, क्वालिफाई किया, सीपीएफ का मैंने दिया, असिस्टेंट कमांडेंट का, आईएएस का एक मेंस लिखा। परिस्थितियों बस उस फील्ड में नहीं जा पाया, लेकिन हमें जीएस का बखूबी अनुभव है। एलटी ग्रेड में मेरे जीएस में 15 से 16 क्वेश्चन ही सही थे, ज्यादा का मैं दावा नहीं करता, लेकिन मैंने ज्यादा पढ़ा भी नहीं था। जितना पढ़ा था उस हिसाब से बहुत लोग 10 क्वेश्चन 12 क्वेश्चन नहीं कर पाए एलटी ग्रेड में। तो जिसने, जिसे मालूम है कि कहां से क्वेश्चन पुटअप होते हैं, कैसे क्वेश्चन पुटअप होते हैं, उनसे आप पढ़िए। बहुत सारे लोग हैं जो बहुत तरह का आपको आकर्षण देंगे, लालच देंगे और अपनी तरफ बुलाने की कोशिश करेंगे, लेकिन यहाँ नहीं, आपके सपनों का मामला है, आपके करियर का मामला है। वहां जाइए जो व्यक्ति ऑथेंटिक है, वहां जाइए जिस व्यक्ति ने खुद कुछ कर दिखाया हो, खुद कुछ किया हो, एग्जाम की परिस्थितियों का सामना किया हो। 20 साल पहले कंपटीशन में अगर कोई बैठा है तो आज के कंपटीशन का और आज के पढ़ाने के ढंग का उसे मालूम नहीं है। वही बुक टू टॉपिक पढ़ाएंगे, पहले कहेंगे पढ़ो ये ये किताबें, 50 किताबें बता देंगे, फिर कहेंगे उससे क्वेश्चन करो, आप उसी में आपके 2 साल 4 साल चले जाएंगे। पढ़ाने का मेथड टॉपिक टू बुक होना चाहिए। सीधे ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आते हैं, सीधे ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन करिए। इसमें कौन सा कॉन्सेप्ट लगना है कि कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे, कौन सा कॉन्सेप्ट लगेगा हमें बताइए आप। प्रथम बैठक कब हुई थी, इसमें कौन सा कॉन्सेप्ट है। या कृषि पे आते हैं, जैसे एलटी ग्रेड में कृषि से भी रिलेटेड क्वेश्चन जीएस में पूछे जाते हैं। रबी की फसल कौन है, खरीफ की फसल कौन है, जायद की फसल कौन है, इसमें कौन सा कॉन्सेप्ट चाहिए। बहुत सारे फैक्चुअल क्वेश्चंस भी आते हैं, जहां कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस की जरूरत है वहां पे आप क्वेश्चन पढ़ते हुए कॉन्सेप्ट क्लियर कीजिए। यहां पर आपको पास होना है, एग्जाम क्वालिफाई करना है, विद्वान नहीं बनना है, रिसर्च नहीं करना है। आपको एक नौकरी लेनी है, एक जॉब लेनी है। सीधे सीधे बात, इधर उधर की बातें नहीं। इस चीज को ध्यान में रखिए। आइए आगे चलते हैं। आपको बताना जरूरी होता है, भटकाव बहुत ज्यादा है। और एक बात आपसे और बता दें, मैं फिर से कह रहा हूं, हमारे यहाँ फीस की वजह से कोई बाहर नहीं जाता। अब ये बिल्कुल नहीं है कि जो जिनकी परिस्थितियां हैं, जो अफोर्ड कर सकते हैं उनको भी हम छूट दें, उनको हम छूट नहीं देंगे। और जिसकी वाकई में जेन्युइन प्रॉब्लम है, हमारे यहाँ बहुत सारे बच्चे पढ़ रहे हैं जिनके पास फीस नहीं थी, उन्होंने मात्र नॉमिनल फीस दी है, लेकिन हमने उनका एडमिशन लिया है। लेकिन कोई अगर अभी से ईमानदार नहीं है, कोई ये फोन करके झूठ मूठ को बोलता है कि नहीं सर हमारे पास पैसे नहीं है, तो जब अभी से आप में ईमानदारी नहीं है तो आप एग्जाम को क्या क्वालिफाई करोगे? 1500 फीस क्या होती है? आज बच्चे को ट्यूशन पढ़ाने के लिए लगाइए, दो ढाई हजार रुपए महीने लग जाते हैं। और यहां पे एक क्वालिफाइड व्यक्ति द्वारा आपको पढ़ाया जा रहा है, तो वहां पर जाइए, वहां से पढ़िए जहां पर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आए। वो व्यक्ति क्या है उससे मैटर नहीं है, एग्जाम में क्वेश्चन आने चाहिए। जब आप एग्जामिनेशन टेबल पे बैठो तो आपको लगे कि नहीं यहाँ सर ने पढ़ाया है तो क्वेश्चन बन रहे हैं, मैंने जूनियर एडेड में कर दिखाया, 15 दिन पहले टीजीटी पीजीटी क्या आया था वहां कर दिखाया, 4 से 5 बच्चे मेरे सेलेक्ट हुए। मैं 40 से 50 का दावा नहीं कर रहा हूं।
फेंकने को मैं भी कह सकता हूँ, चार लोगों की भीड़ इकट्ठा कर सकता हूँ, दस, बीस, चालीस, पचास लोग तो परिचय में हुए ही होंगे। मैं भी कह सकता हूँ, नहीं, मेरे यहाँ से चार से पाँच लोग हुए, क्योंकि टीजीटी के एग्ज़ाम के जस्ट पंद्रह दिन पहले मैं आया हुआ था। तो दोस्तों आइए आगे चलते हैं, ये बातें तो चलती रहेंगी। निम्न में से किस अधिवेशन के लिए कांग्रेस ने पहली बार एक महिला को अध्यक्ष चुना? पहली बार एक महिला को अध्यक्ष चुना किस अधिवेशन के लिए? कलकत्ता अधिवेशन 1917 में। कौन चुना गया था? एनी बेसेंट चुनी गई थी। निम्नलिखित में से किस अधिवेशन के लिए कांग्रेस ने पहली बार एक महिला को अध्यक्ष चुना? कलकत्ता अधिवेशन 1917। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं प्यारे दोस्तों, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने निम्नलिखित में से किस अधिवेशन में समाजवादी पद्धति को लक्ष्य बनाया? अवाड़ी अधिवेशन 1955। ये बिल्कुल 1955, अच्छा अवाड़ी अधिवेशन 1955, ये तो बहुत आजादी के बाद की बात हो गई। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अधोलिखित में से किस अधिवेशन में समाजवादी पद्धति को लक्ष्य बनाया? खैर ये आपके काम का क्वेश्चन नहीं है, इतना इस तरह नहीं पूछेंगे, आजादी के बाद का पूछने की संभावना बहुत कम रहती है। आइए आगे बढ़ते हैं। अब जो ढंग से पढ़ा होगा, जिसने एग्जाम फेस किया, उसे ही मालूम है कौन क्वेश्चन आपके काम का है, कौन क्वेश्चन आपके काम का नहीं। और यहाँ पर हम लोगों ने रह के आज 20 साल से 25 साल से संगम नगरी में हैं, यहाँ पे हमारा घर भी है, तैयारी की है, अपने आप को ऐसे नहीं कि आज ऐसे एका एक आए पढ़ाने लग गए, आज 20 साल से 22 साल से पढ़ रहे हैं, उसके बाद आपके सामने आए हैं, उसके बाद आपके सामने आने की हिम्मत कर रहे हैं। पूरी तरह से वेल रिसर्च, अच्छे से पढ़ के कहाँ से क्वेश्चन आते हैं, कहाँ से क्वेश्चन नहीं आते, कितनी फेलियर्स झेली, कितनी बार सफल हुए। तो ऐसे हवा में आपको पढ़ाने हम नहीं आ गए। जो लोग हवा में पढ़ाने आ गए हैं, तमाम तरीके की बातें करते हैं, रियल एग्जाम परिस्थितियों का कोई अनुभव नहीं है, एलटी ग्रेड का एग्जाम कभी दिया नहीं है, और दावे बड़े-बड़े, यहाँ से क्वेश्चन वहाँ से क्वेश्चन। दावों से कुछ नहीं होता, करके दिखाना पड़ता है। निम्नलिखित में से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में बाल गंगाधर तिलक ने अभिव्यक्त किया था स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है? लखनऊ अधिवेशन 1916 में बाल गंगाधर तिलक ने स्टेटमेंट दिया था, स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा। ये किसने कहा था? बाल गंगाधर तिलक ने लखनऊ, लखनऊ अधिवेशन 1916 में, ध्यान में रखिएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 27वां अधिवेशन किस स्थान पर हुआ? आपको बताना है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 27वां अधिवेशन बांकीपुर में हुआ था, ध्यान रखिएगा। कहां पर हुआ था? बांकीपुर में हुआ था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 27वां अधिवेशन कहां पर हुआ? बांकीपुर। अधोलिखित में से किसने 1906 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में दादा भाई नौरोजी के अध्यक्षीय भाषण को उनके बदले में पढ़ा था? गोपाल कृष्ण गोखले ने। क्योंकि ये देखते हैं, ध्यान से देखिएगा, अधोलिखित या निम्नलिखित एक ही बात होती है। मैं किसने 1906 में 1906 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में दादा भाई नौरोजी के अध्यक्षीय भाषण को उनके बदले में पढ़ा था। गोपाल कृष्ण गोखले ने पढ़ा था, चूँकि दादा भाई नौरोजी अत्यंत वृद्ध थे और वो शायद नहीं पढ़ सकते थे, उनको अध्यक्ष बनाया गया था। उनके अध्यक्षीय भाषण को उनकी जगह पर किसने पढ़ा? गोपाल कृष्ण गोखले ने पढ़ा था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। 1922 में गया के इंडियन नेशनल कांग्रेस के अधिवेशन में अध्यक्ष कौन थे? जो गया में 1922 में इंडियन नेशनल कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था, उसके अध्यक्ष चितरंजन दास थे। ध्यान में रखना है, चितरंजन दास। स्वराज पार्टी की स्थापना बाद में मोतीलाल नेहरू ने इनके साथ मिलकर की थी, वो बाद में हम आपको बताएँगे। अमृतसर के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अधिवेशन 1919 के प्रस्ताव के अनुसार महात्मा गांधी द्वारा कांग्रेस का नया संविधान लिखने हेतु निम्नलिखित में से किससे उनके सहयोग हेतु चुना गया? वंडरफुल क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अमृतसर के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अधिवेशन 1919 के प्रस्ताव के अनुसार महात्मा गांधी द्वारा कांग्रेस का नया संविधान लिखने हेतु निम्नलिखित में से किसे, निम्नलिखित में से किसे उनके सहयोग हेतु चुना गया? किसे चुना गया ये आपको बताना है। BG Tilak, NC Kelkar, RC Das, IB Sen. नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन करें, मतलब इसमें एक से ज्यादा तो दो, इसमें से दो और चार हो जाएगा। एनसी केलकर और आईबी सेन को चुना गया था, दो और चार सही हो जाएँगे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का नया संविधान लिखने हेतु गांधी जी ने अपने सहयोग के लिए इन दो लोगों को चुना था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं दोस्तों। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अंतिम अधिवेशन जिसमें बाल गंगाधर तिलक ने भाग लिया था, वो कौन सा अधिवेशन था जिसमें अंतिम, जिसमें बाल गंगाधर तिलक ने भाग लिया था, उस अंतिम अधिवेशन का नाम बताना। अमृतसर अधिवेशन 1919। नेक्स्ट क्वेश्चन, अध्यक्षीय संबोधन के समय जिस कांग्रेस अध्यक्ष ने हिंदी भाषा के लिए रोमन लागू करने की वकालत की, रोमन लिपि, हिंदी भाषा के लिए रोमन लिपि होना चाहिए था सुभाष चंद्र बोस ने हिंदी भाषा के लिए रोमन लिपि लागू करने की वकालत की। अध्यक्षीय संबोधन के निम्नलिखित कांग्रेस अध्यक्ष ने हिंदी भाषा के लिए रोमन लिपि लागू करने की वकालत की, वे थे सुभाष चंद्र बोस। ये ध्यान में रखिएगा, यहाँ रोमन लिपि लागू करने की वकालत किसने की? सुभाष चंद्र बोस ने। अध्यक्षीय संबोधन के समय जिस कांग्रेस अध्यक्ष ने हिंदी भाषा के लिए रोमन लिपि लागू करने की बात की, वो थे सुभाष चंद्र बोस। किसने कहा था कांग्रेस पतन की ओर लड़खड़ा रही है, मेरी सबसे बड़ी अभिलाषा यह है कि जब तक मैं भारत में हूँ कांग्रेस की शांतिपूर्ण समाप्ति में सहयोग करूँ। यह किसने कहा था कि कांग्रेस अपने पतन की ओर, डाउनफॉल की ओर लड़खड़ा रही है, मेरी सबसे बड़ी अभिलाषा जब तक मैं भारत में हूँ कांग्रेस के शांतिपूर्ण समाप्ति में सहयोग कर सकूँ, मैं सहयोग कर सकूँ, यहाँ पर सहयोग कर सकूँ।
सहयोग कर सकते ये किसने कहा था? लॉर्ड कर्जन ने कहा था। किसने कहा था? लॉर्ड कर्जन का स्टेटमेंट है। नेक्स्ट आते हैं। वर्ष 1938 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के हरिपुरा अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। हरिपुरा अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी हमें बताना है। सुभाष चंद्र बोस ने। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको कभी मिस नहीं कीजिएगा, ये क्वेश्चन आ सकता है। 1938 के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के हरिपुरा अधिवेशन की अध्यक्षता सुभाष चंद्र बोस ने की थी। क्वेश्चन इसलिए भी रेलेवेंट हो जाता है क्योंकि वर्तमान में जो पार्टी है सत्ता में, वो लोग विवेकानंद, सुभाष चंद्र बोस, भगत सिंह, इन सब लोगों को बहुत ज्यादा प्रमोट भी करते हैं या अपना आदर्श मान के चलते हैं। तो जिस समय जो गवर्नमेंट होती है उस हिसाब से भी क्वेश्चन बनते हैं हमारे क्वेश्चन पेपर्स में, ये ध्यान में रखिएगा। तो क्वेश्चन आने की सुभाष चंद्र बोस पे, भगत सिंह पर क्वेश्चन आने की संभावना ज्यादा रहती है, बाल गंगाधर तिलक पर, सावरकर पर। अगर आधुनिक भारत पढ़ रहे हैं तो इन पर क्वेश्चन अच्छे से तैयार करें, क्योंकि जिस समय ये इतिहास का नियम है, ये समय का नियम है, जो पार्टी होगी वो थोड़ा सा थोड़ा वो जिस विचारधारा से प्रेरित है उससे रिलेटेड क्वेश्चन ज्यादा बनते हैं। अब ये बात आपको जिसने एग्जाम दिए हैं वही बताएगा, जिसने नहीं दिए हैं सीधे पढ़ाने लग गया वो नहीं बता पाएगा। सुभाष चंद्र बोस, प्रभाव पड़ता है, राजनीतिक परिस्थितियों का प्रभाव इतिहास गवाह है। जिसने अब अगर इतिहास पढ़ा है, मेरा तो पहला पीजी ही हिस्ट्री से हुआ था, पहला पीजी जो मेरा हिस्ट्री से हुआ, उसके बाद इंग्लिश से हुआ, उसके बाद एजुकेशन से हुआ, एमएड किया मैंने। तो मुझे मालूम है कि इतिहास गवाह है कि जो राजनीतिक परिस्थितियां होती हैं उस, उसका प्रभाव हर एक क्षेत्र पर पड़ता है, ये ध्यान में रखिएगा। तो क्वेश्चन पेपर पे भी आपकी राजनीतिक परिस्थितियों का प्रभाव पड़ेगा, ये आप नहीं सोचिएगा कि नहीं पड़ेगा। उन्नीस सौ अड़तीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के हरिपुरा अधिवेशन, सुभाष चंद्र बोस, याद रखना है आपको, हरिपुरा अधिवेशन कब हुआ? 1938 में हुआ, ये आपको ध्यान में रखना है, भूलना ही नहीं है। 1938 हरिपुरा अधिवेशन सुभाष चंद्र बोस, 1938 हरिपुरा अधिवेशन सुभाष चंद्र बोस, ये आपको याद रखना है, इसको रट लें, बिल्कुल इसे रटना पड़ेगा आपको, ये बिल्कुल आपको रटा होना चाहिए कि किस अधिवेशन में किसने अध्यक्षता की है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे, खासकर सुभाष चंद्र बोस से रिलेटेड क्वेश्चन, भगत सिंह से रिलेटेड क्वेश्चन, विवेकानंद से रिलेटेड क्वेश्चन और जो भी क्रांतिकारी आंदोलन है उससे रिलेटेड क्वेश्चन आपके तैयार होने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं दोस्तों। निम्नलिखित में से किस भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में जवाहरलाल नेहरू ने समाजवाद को भारत की समस्याओं का हल करने की कुंजी बताया? जवाहरलाल नेहरू ने भारत में समाजवाद की वकालत की और कहा कि समाजवाद ही भारत की हर समस्या का समाधान है, भारत की हर प्रॉब्लम का सलूशन है। किस अधिवेशन में जवाहरलाल नेहरू ने यह बात कही थी? लखनऊ अधिवेशन में यह बात कही थी। कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन में जवाहरलाल नेहरू ने यह बात कही थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद निम्नलिखित में से किसने सुझाव दिया था कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को समाप्त कर दिया जाए?
ये एक अच्छा क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। It was none other than Mahatma Gandhi जिन्होंने कहा था कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, जो कि आज की कांग्रेस है, इसी कांग्रेस को कहा था कि स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद इसको समाप्त कर दिया जाए, क्योंकि जिस उद्देश्य से उसका गठन हुआ था वो उद्देश्य पूरा हो चुका है, लेकिन राजनीतिक कारणों से वो नहीं हो सका। हर चीज यहाँ पर राजनीति से प्रेरित होती है। गांधी जी शायद राजनीति से प्रेरित नहीं थे। उन्होंने कहा था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को आजादी के बाद, स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद समाप्त कर दिया जाना चाहिए। ये कहा था महात्मा गांधी ने। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। क्यों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है आपको मैं एक्सप्लेन नहीं कर सकता, आपको मालूम होगा। जब भारत स्वतंत्र हुआ उस समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? जे बी कृपलानी थे कांग्रेस के अध्यक्ष जब भारत स्वतंत्र हुआ। यह भी ध्यान में रखना है। जब भारत स्वतंत्र हुआ तो कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? J B Kripalani. Next question, Congress के एक अधिवेशन में गवर्नर जनरल ने भाग लिया था। गवर्नर जनरल तथा अधिवेशन स्थल निम्न में से कौन सा था? एक गवर्नर जनरल ने कांग्रेस के अधिवेशन में भाग लिया था, उस गवर्नर जनरल का नाम बताना है और उस जगह का नाम बताना है, अधिवेशन कहां पर हुआ था। लॉर्ड विलिंगटन, बंबई 1915। उस समय मुंबई बंबई थी, तो लॉर्ड विलिंगटन ने एक अधिवेशन में भाग लिया था। उस गवर्नर जनरल का नाम क्या था? लॉर्ड विलिंगटन। बंबई अधिवेशन था, 1915 में भाग लिया था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का एकमात्र अधिवेशन जिसकी अध्यक्षता महात्मा गांधी ने की थी, बेलगांव अधिवेशन 1924, ध्यान में रखिएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का एकमात्र अधिवेशन जिसकी अध्यक्षता महात्मा गांधी ने की थी वो कौन था? बेलगांव अधिवेशन 1924। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बताने की जरूरत ही नहीं है कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बेलगांव अधिवेशन 1924 ध्यान में रखिएगा, बाद में मत कहिएगा मेरा गलत हो गया। निम्नलिखित में से किस अधिवेशन में कांग्रेस ने पहली बार भारतीय रियासतों के प्रति अपनी नीति सीमित की थी? निम्नलिखित में से किस अधिवेशन में कांग्रेस ने पहली बार भारतीय रियासतों के प्रति अपनी नीति घोषित की थी? सॉरी, घोषित की थी। भारतीय रियासत जो इंडियन छोटे-छोटे राज्य थे, जो महाराजा थे, भारतीय रियासतें थीं, उनके प्रति अपनी नीति भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने पहली बार कब घोषित की थी? नागपुर अधिवेशन में घोषित की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, जनगण मन पहली बार किस अवसर पर गाया गया था? जनगण मन जो हमारा आज की डेट में नेशनल एंथम है, जिसे राष्ट्रगान कहते हैं, the difference between राष्ट्रगान एंड राष्ट्रगीत आपको मालूम होगा। नेशनल सॉन्ग वंदे मातरम, बंकिम चंद्र बनर्जी और बंकिम चंद्र चैटर्जी, नाथ बनर्जी, बंकिम चंद्र चैटर्जी, वंदे मातरम नेशनल सॉन्ग हो गया, national anthem Jana Gana Mana compose by Rabindranath Tagore. Jana Gana Mana पहली बार किस अवसर पर गाया गया? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन 1911 में गाया गया जनगण मन। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है हमें। सरोजिनी नायडू कांग्रेस के अध्यक्ष होने वाली प्रथम महिला थी। गलत, प्रथम महिला तो एनी बेसेंट थी, ध्यान में रखिएगा, प्रथम भारतीय महिला बेशक थी सरोजिनी नायडू। ऐसे ही क्वेश्चन में फंसाया जाता है। सी आर दास ने जब कांग्रेस अध्यक्ष के रूप में कार्य किया वे जेल में थे। Allan Octavian Hume, Allan Octavian Hume प्रथम ब्रिटिश नागरिक थे जो कांग्रेस के अध्यक्ष बने।
तो इसमें कौन सा सही होगा? ये गलत हो गया, ये गलत हो गया, ये नहीं थे। और अल्फ्रेड वेब 1894 में कांग्रेस के अध्यक्ष थे। तो इसमें दोस्तों दो और चार सही है। दो और चार। कौन से कथन सही है? तो दो सही है और चार सही है। सरोजनी नायडू वाला गलत हो गया। एलन ऑक्टेवियन ह्यूम प्रथम ब्रिटिश नागरिक थे जो कांग्रेस अध्यक्ष बने। बिल्कुल गलत स्टेटमेंट है। दो और चार सही है। क्या सही है? दो कौन सा है? सी आर दास ने जब कांग्रेस अध्यक्ष के रूप में कार्य किया, वे जेल में थे। बात सच है। अल्फ्रेड वेब 1894 में कांग्रेस के अध्यक्ष थे, बात सही है। लेकिन एलन ऑक्टेवियन ह्यूम कांग्रेस के कभी सदस्य अध्यक्ष नहीं बने और सरोजनी नायडू प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष थी, प्रथम महिला अध्यक्ष नहीं थी, प्रथम महिला अध्यक्ष एनी बेसेंट थी। कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच प्रसिद्ध लखनऊ समझौता हुआ था। 1916 में कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच प्रसिद्ध मुंबई समझौता कब हुआ था? 1916 में हुआ था दोस्तों, ध्यान में रखिएगा। 1916 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? 1916 में इंडियन नेशनल कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? एसी मजूमदार ने की थी, ध्यान में रखिएगा, एसी मजूमदार ने। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। दिसंबर 1916 में इंडियन नेशनल कांग्रेस तथा इंडियन मुस्लिम लीग ने एक ही समय अपने अधिवेशन आयोजित किए थे लखनऊ में। दिसंबर 1916 में इंडियन नेशनल कांग्रेस और इंडियन मुस्लिम लीग ने एक ही समय में अपने अधिवेशन आयोजित किए लखनऊ में। ब्रिटिश शासन के दौरान बिहार को एक अलग प्रांत का दर्जा किस वर्ष प्राप्त हुआ? 1912 में बिहार को एक अलग प्रांत का दर्जा प्राप्त हुआ था। अतिवादियों एवं उदारवादियों के पुनर्मिलन की प्रक्रिया में प्रमुख शिल्पी निम्न में से कौन था? एक तो अतिवादी थे जो एक्सट्रीमिस्ट कह सकते हैं, बहुत ज्यादा ये नेशनलिस्ट थे, और एक उदारवादी थे, लिबरल थे, अपनी मांगों को मंगवाने के लिए अहिंसा का सहारा लेते थे, सामान्य साधनों का, विरोध प्रदर्शन का, ये अतिवादी थे। ये कहते थे नहीं ऐसे अंग्रेज नहीं मानेंगे। इन दोनों के बीच अक्सर विवाद हो जाता था। ये दो धड़े थे, आज भी शायद हैं। तो इनके पुनर्मिलन की प्रक्रिया में प्रमुख शिल्पी कौन था? इन दोनों में सामंजस्य या पुनर्मिलन करवाने में कौन था? एनी बेसेंट। वर्ष 1916 में मुस्लिम लीग और कांग्रेस के मध्य किसने समझौता कराया था? 1916 में मुस्लिम लीग और कांग्रेस के मध्य समझौता बीजी बाल गंगाधर तिलक ने कराया था। ध्यान में रखिएगा, बीजी तिलक, बाल गंगाधर तिलक। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। कांग्रेस 1916 के लखनऊ अधिवेशन में कौन सा मुख्य दूरगामी परिणाम वाला निर्णय लिया गया था? कांग्रेस को 1916 के लखनऊ अधिवेशन में क्वेश्चन पूछा जा रहा है, कौन सा मुख्य दूरगामी परिणाम वाला निर्णय लिया गया था? यह क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मुस्लिम लीग को पृथक निर्वाचन क्षेत्र की मांग स्वीकार की गई, ये बहुत गलत था जो कि स्वीकार कर ली गई। कांग्रेस के 1916 के लखनऊ अधिवेशन में कौन सा मुख्य दूरगामी परिणाम, इसकी बहुत खराब परिणाम निकले, निर्णय लिया गया था। मुस्लिम लीग को पृथक निर्वाचन क्षेत्र की मांग स्वीकार कर ली गई।
पृथक निर्वाचन क्षेत्र की मांग को स्वीकार करना भारत के डिवीज़न, जो भारत का विभाजन हुआ उसकी राह में पहला कदम था। यहाँ पर यह बहुत गलत हुआ कि मुस्लिम लीग को प्रथम निर्वाचन क्षेत्र की मांग को एक्सेप्ट किया गया। कांग्रेस ने प्रथम बार मुस्लिम समुदाय के लिए पृथक निर्वाचन प्रणाली स्वीकार की, वह वर्ष था 1916। इंपॉर्टेंट हो जाता है, इंपॉर्टेंट, ये बिल्कुल नहीं करना चाहिए था कांग्रेस को। इंडियन नेशनल कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच मतैक्य का काल निम्नलिखित में से कौन प्रदर्शित करता है? मतैक्य मतलब एक मत, कोई विवाद नहीं था। मतैक्य, मत धन ऐक्य, मत धन ऐक्य, मतैक्य, ठीक है, मतलब एक मत, मतैक्य का काल निम्नलिखित में से कौन प्रदर्शित करता है? तो 1916 से 1922 के बीच दोनों में बड़ा मेल था, बड़ा बहुत ज्यादा पटती थी दोनों में, बहुत ज्यादा एक हार्मनी थी इंडियन नेशनल कांग्रेस और मुस्लिम लीग में। निम्नलिखित में से कौन उग्रपंथी नहीं था? कौन उग्रपंथी नहीं था? गोपाल कृष्ण गोखले उग्रपंथी नहीं थे, ये एक्सट्रीमिस्ट नहीं थे, उग्र राष्ट्रवादी नहीं थे, बाकी ये तीनों थे। बाल गंगाधर तिलक, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और उसे लेकर रहूँगा, रिक्वेस्ट नहीं करते थे। मदन लाल, मदन लाल ये भी, मदन लाल ढींगरा, ये भी एक्सट्रीमिस्ट थे। उधम सिंह, ये सब तीन बहुत ही महान लोग थे, लेकिन ये उग्र राष्ट्रवादी थे, लेकिन गोपाल कृष्ण गोखले उदारवादी थे। निम्नलिखित नेताओं में से कौन एक स्वदेशी के समर्थक थे? अरविंद घोष, फिरोज शाह मेहता, दादा भाई, निम्नलिखित नेताओं में से कौन एक स्वदेशी के समर्थक थे? अरविंद घोष, फिरोज शाह मेहता, दादा भाई नौरोजी, सुभाष चंद्र बोस, इसमें अरविंद घोष हो जाएगा। तो दोस्तों इसी के साथ ही 60 क्वेश्चन जीएस में मैं आपके लिए लेकर आया था। इन क्वेश्चंस को ध्यान से देख लें, और भी जीएस पर क्वेश्चन लेके आता रहूँगा, लिटरेचर पर भी क्वेश्चन लेके आऊँगा, ग्रामर पर भी क्वेश्चन लेके आऊँगा। बस आपको पढ़ना है जैसे मैंने बताया है, जिन बुक्स से मैंने बताया है उसी तरह जीएस पढ़ना है, ग्रामर पढ़ना है, लिटरेचर पढ़ना है। और जीएस तो सभी ध्यान दें, जितने भी लोग, जो भी लोग एलटी की तैयारी कर रहे हैं, जिस भी टीईटी, सुपर टेट, सब में पूछा जाता है जीएस, आप पढ़ सकते हैं, दूसरे अपने दोस्तों को इन्वाइट कर सकते हैं। थैंक यू वेरी मच दोस्तों for watching my channel. Thank you very much.